रास्ता हो जाता है पर्वत सागर में भी जब जज्बा होता है, जब हिम्मत होती है। नमस्कार, सलाम, NewsClick के इस खास कार्यक्रम chunav chakra में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। किसानों ने साबित कर दिया है कि वाकई एकजुट होकर लड़ाई लड़ी जाए तो हर मोर्चा जीता जा सकता है, फतेह किया जा सकता है। किसानों की लड़ाई इस बार आसान नहीं थी। ये तीन कृषि कानूनों से आगे जाकर हमारे लोकतंत्र, हमारी जमहूरियत को बचाने की लड़ाई में तब्दील हो गई थी। तभी तो किसानों ने ठाना है कि जो सरकार जनता के साथ नहीं है, किसान मजदूरों के साथ नहीं है, उसे जाना होगा। किसानों ने पहले पश्चिम बंगाल के चुनाव में अपना असर दिखाया और अब तो किसान आंदोलन के गढ़ uttar pradesh और पंजाब में चुनाव होने जा रहे हैं। पंजाब का चुनाव फिलहाल किसानों के हक में दिख रहा है और यूपी, जिसका मुख्यमंत्री किसान नेता के लखनऊ आने पर ही धमकी की भाषा बोलने लगता है, सत्तारूढ़ पार्टी कार्टून बनाती है और किसानों का मजाक उड़ाती है। अब उसी यूपी के मोर्चे पर लड़ाई है। इसी सब पर बात करने के लिए आज हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हैं भारतीय किसान यूनियन के मीडिया प्रभारी धर्मेंद्र मलिक जी और राजधानी लखनऊ में हमारे साथ रहेंगे इस आंदोलन और राजनीति को करीब से देखने वाले लेखक, राजनीतिक विश्लेषक और एक्टिविस्ट लाल बहादुर सिंह। पहले बात करते हैं धर्मेंद्र मलिक जी से। मलिक जी, NewsClick में आपका बहुत बहुत स्वागत है और इस ऐतिहासिक लड़ाई को जीतने के लिए भी बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। जी।
एक जीत के साथ आप लोग घर लौट रहे हैं और घर एक बड़ा हिस्सा इस आंदोलन में किसानों का, यूपी के किसानों का था, खासतौर से पश्चिमी uttar pradesh से भी, जहां से आप आते हैं।
मैं आपको एक बात कहूँ, फिर इसको आगे बढ़ाएंगे कि किसान घर लौट रहा है लेकिन आंदोलन नहीं छोड़ रहा। आज हमारे कुछ सवाल बाकी हैं, उन सवाल पे हम लड़ेंगे। मैं इधर से शुरू करूंगा कि जब ये देश में किसान आंदोलन आया तो जब देश में एक माहौल था कि अगर आप जो है जनता की आवाज़ बनोगे या कोई जनता की आवाज़ निकलेगी तो उसको दबाने का काम था, और अगर थोड़ी चिंगारी बनती है तो देश में तमाम इस तरह के कानून थे। और उस स्थिति में ये आंदोलन खड़ा हुआ जब देश में जो है लोकतांत्रिक मूल्यों को और जनता की आवाज़ को दबाया जा रहा था और ये तय हो चुका था कि अब इस देश में कोई बोल नहीं सकता। ऐसे समय पे किसान सामने आए और उन्होंने कहा कि अगर आप ईमानदारी और सही मांगों के साथ और शांतिपूर्वक और अहिंसक तरीके से इकट्ठित आपको होना पड़ेगा, अपनी बात रखते हो तो कोई आपकी बात को दबा नहीं सकता। तो इस आंदोलन ने, इस किसान आंदोलन ने नहीं, इस आंदोलन ने देश के तमाम आंदोलनों को जबान दी है।
मैं ये जानना चाह रहा था, क्योंकि हम चुनाव पर थोड़ा बतियाना चाह रहे थे कि एक नेता और एक वोटर के तौर पर भी किसान है, वो इस चुनाव को कैसे प्रभावित कर सकता है या कर करेगा?
नहीं देखिए, ये जो आंदोलन है, मैं बड़े स्पष्टता के साथ कहना, बात करना चाहता हूँ कि किसानों की एंट्री राजनीति में हो चुकी है। ये देश में पहले भी किसानों ने सरकार को बनाने और बिगाड़ने का काम किया था। बीच में एक दौर आया जब जातिगत ध्रुवीकरण के आधार पर किसानों को किसान बनने से रोका गया और चुनाव में वो जाति के आधार पर वोट उसने किया। फिर जातिगत ध्रुवीकरण को तोड़ने के लिए सांप्रदायिक ध्रुवीकरण को लाया गया और फिर धर्म के नाम पर किसान चुनाव के समय हिंदू हो जाता है, मुस्लिम हो जाता है, जाट हो जाता है, गुजर हो जाता है। लेकिन इस आंदोलन की खूबसूरती ये रही कि इसने सोशल हारमोनी को संभालने का और जोड़ने का काम किया। राजस्थान में गुजर और मीणा में टकराव था, लेकिन दोनों एक ही मंच से लड़े हैं। पश्चिम uttar pradesh की बात करें तो हिंदू और मुस्लिम के बीच में या जो किसान है वो हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, आपस में एक टकराव था, एक प्लेटफॉर्म नहीं था, इसको इकट्ठा होकर लड़ा। पंजाब हरियाणा हरियाणा पिछले पचास साल से आपस में भाईचारा नहीं था, उसको ठीक किया। तो इस आंदोलन से जो एक स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है, एक सोशल हारमोनी का जो स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है, निश्चित रूप से इस देश की, उत्तर भारत की दशा और दिशा राजनीति की तय करने वाला है। और दिल्ली के आंदोलन ने जख्म बहुत दिए हैं जो इतनी जल्दी भरने वाले नहीं।
जी, मैं वहीं वो पूछना चाह रहा था आपसे कि जैसे अब ये मांगे मानी गई हैं, सारी मांगों पर एक बड़ी मांग आपकी मान ली गई और पर सहमति हो गई है, तो क्या ये बीजेपी के पक्ष में जाने वाली चीजें हैं? उन्होंने यही सोच के किया कि सब कुछ हमारे पक्ष में आ जाएगा, या किसान को जो घाव लगे हैं उसे वो याद रखेगा?
नहीं देखिए, एक पुराना ये है कि अगर कोई विरोध ज़्यादा हो तो उसको टॉप पे जाने दो और फिर उस बात को मानो और फिर उसकी हवा निकाल दो। लेकिन इस आंदोलन की दो बड़ी बात थी, दो बड़ी मांग थी। विक्ट्री तो बड़ी है, अगर हम लोकतांत्रिक मूल्यों के आधार पर देखें या जनता की आवाज़ पर देखें तो उस शासक को बात माननी पड़ी है जो ये कहता था कि हम जो करते हैं उससे पीछे नहीं हटते। और बेशर्मी की पराकाष्ठा ये देखो कि जिस कैबिनेट में एक अपराधी गृह मंत्री हो, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हो, जिसका बेटा जेल में बंद हो और जनता कहती है कि इसको बर्खास्त कर दिया जाए, और वो आज भी मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के साथ फोटो सेशन में रहता हो, तो ये सरकार की हकीकत है। हर चीज़ में इनको पॉलिटिक्स नज़र आती है। लेकिन मेरा ये कहना है कि ये जब सब जो पूरा घटनाक्रम है, अगर आप इसको स्टेप बाय स्टेप देखिए तो कृषि कानून तो हमारे हक के विरुद्ध थे, हमें मिला क्या? सरकार हमारे हितों पर कुठाराघात करना चाहती थी, उसको हमने अपनी ताकत और संघर्ष के दम पर रोका है। लेकिन जो किसानों का असली मुद्दा बिल के साथ साथ में जो असली मुद्दा था, जो पिछले लंबे समय से एक मांग है कि सरकार जो भाव घोषित करती है फसलों का, कम से कम वो तो दे दो।
जी।
एमएसपी की लड़ाई इस पूरे आंदोलन में एक बड़ा मुद्दा बन के उभरी है और ये मुद्दा आज इतने ऊपर है कि इसको पूरा किए बिना किसी सरकार को कुछ हासिल होने वाला नहीं है और ये पूरा पॉलिटिकल इश्यू रहेगा। और हमारा हर विपक्ष और हर रा, रा, मतलब क्षेत्रीय राजनीतिक दलों से भी ये सवाल रहेगा कि क्या वो इसको अपने एजेंडे में स्थान देंगे?
पश्चिमी यूपी में तो एमएसपी मतलब गन्ने का बकाया एक बड़ा मुद्दा है, तो क्या आप मजबूर करेंगे राजनीतिक दलों को कि वो अपने सब घोषणा पत्रों में इस बारे में अपनी स्पष्ट राय रखें?
नहीं, घोषणा पत्र में सब रखते हैं, हम तो घोषणा पत्र में अब ज़्यादा यकीन नहीं करते, हम प्रैक्टिकल पे यकीन करते हैं। पिछली सरकार जो बनी, वर्तमान सरकार जो आई, वो गन्ने के चौदह दिन के भुगतान के नाम पर आई।
जी, प्रधानमंत्री ने भी वादा किया था।
उन्होंने कहा, हाँ, उन्होंने कहा चौदह दिन में भुगतान होगा और सी टू प्लस फिफ्टी के आधार पर रेट तय होगा, लेकिन सबसे पुअर प्रोग्रेस चाहे भुगतान के मामले में हो, वो कहते हैं कि इतने रुपए का करा दिया। अरे भाई, किसान ने फसल बोई, मिल को दी, करा दिया। अगर हम फसल ही ना देते तो कहाँ से करा देते? बात यह है कि आपने चौदह दिन में दिया या नहीं दिया। देखिए, करनी और कथनी में अगर अंतर आपकी होगा और किसानों को ठीक है, आपने, हम तो ठीक है, एक विषय था, हम अपनी बात लेकर आए थे, वो पूरी होगी, लेकिन जिस तरह से आंदोलन समाप्त हुआ है लोकतंत्र में, वो भी सरकार का एक तरीका नहीं होता।
जी।
सरकार को बैठना चाहिए था, बात करनी चाहिए थी और परस्पर संवाद कैसे रहे इसका भी तरीका देखना चाहिए था। किसान को तो आपने दिया क्या? किसानों के तो आपने 800 जानें ले ली और हज़ारों करोड़ रुपए खर्च करा दिए और एक कागज़ आया और उस कागज़ को आपको हाँ या ना में करना था, उसमें आपको तेरह महीने लग गए। अगले महीने हम 2023 में प्रवेश करेंगे, वो 22 में, और प्रधानमंत्री जी का आमदनी दुगनी करने का जो वादा है वो 28 जनवरी फरवरी का दिन है, पूरा होने वाला है और डाटा लगभग सब आ चुका है।
बाईस जी। जी।
तो ये तो प्रगति है। हमारा ये मानना है कि 15 जनवरी तक हम इस पूरे आंदोलन की समीक्षा करेंगे और एक समय आएगा, आज एमएसपी एक बड़ा मुद्दा है, एक समय आएगा कि एमएसपी को इन सरकारों को करना ही होगा और वो समय भी मेरे हिसाब से 2023 और 24 का जो बीच का समय होगा वो सबसे उपयुक्त समय होगा। और जो आज मैं तो ये भी कहना चाहता हूँ उन लोगों के लिए भी है कि जो आज करने की बात करते हैं और जिन्होंने सहयोग भी किया है, इस आंदोलन की आवाज़ से आवाज़ मिलाई है, उन राजनीतिक दलों के लिए भी वो परीक्षा की घड़ी होगी कि क्या वो इस बात से सहमत हैं या नहीं है। लेकिन हाँ, बहुत सारे लोगों ने, विपक्ष ने भी अपना अच्छा काम किया है और पहली बार जो है कोई पब्लिक व्हिप जारी हुआ है और उसके अनुरूप भी विपक्ष ने काम किया है, तो इस आंदोलन ने बहुत आयाम स्थापित किए। देखिए, इस सरकार में निजीकरण को सबसे ज़्यादा बढ़ावा दिया गया है और इस आंदोलन की खूबसूरती ये है कि जो कॉरपोरेट मुँह बाय खड़ा था, इस संसाधनों को लीलने के लिए जो एक तैयारी है डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से, चाहे वो डब्ल्यूटीओ के माध्यम से हो, चाहे एफटीए हो या आरसेप हो, तो ये सब जो चीज़ें हैं, अब इस पूरे इस घटनाक्रम को देखते हैं तो खतरा जो किसान के लिए है वो अगला खतरा सीड पे है। वो सीड लो चेंज चाहते हैं भारत में, वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को समाप्त करना चाहते हैं, कुछ कंपनियाँ अपना राइट चाहती हैं।
जी।
तो किसान के पास अगर अपना बीज नहीं होगा तो खेती की कल्पना नहीं हो सकती। और दोहन का सबसे बड़ा तरीका है, चार हज़ार बिलियन डॉलर का मार्केट है भारत में सीड का, और हर कॉरपोरेट की उस पर नज़र है और सरकार की प्रगति भी है, कोशिशें चल रही हैं।
और काफ़ी समय से इसकी कोशिशें चलती रहीं नब्बे के दशक से।
आई सी आर उस पर काम नहीं कर रहा है, सारी मोनसेंटो की फंडिंग पे हमारी यूनिवर्सिटी और आई सी आर काम करते हैं, तो फिर वो किसान के लिए क्यों करेंगे। तो इस आंदोलन ने जो एक सशक्त आवाज़ दी है निजीकरण के खिलाफ, पहला ब्रेकर है हिंदुस्तान का आंदोलन।
ये एक बड़ी बात थी कि केवल ये एक सरकार के खिलाफ या उसके तीन कानून के खिलाफ ना होकर लड़ाई, एक पूरे कॉरपोरेट से आपने लड़ाई लड़ी।
ये किसान वर्सेज कॉरपोरेट लड़ाई थी और इसको लंबा इसलिए लड़ना पड़ा कि ये बड़े कॉरपोरेट के खिलाफ थी, एक साधन एक साधन विहीन और एक साधन संपन्न के बीच लड़ाई थी।
जी कॉरपोरेट।
इस आंदोलन ने यह भी तय किया है कि हमारी आवाज़ कौन है। पहली बार ऐसा हुआ है कि मीडिया भी डिफाइन हुआ है कि ये उनका मीडिया और ये हमारा मीडिया, गोदी मीडिया है।
ये जनवादी मीडिया है और एक गोदी मीडिया है। सोशल मीडिया ने बहुत साथ दिया आपका और उस तरह से।
उन बच्चों का और उन छात्रों युवाओं का सभी का इसमें अहम योगदान है, जो सुबह जो है बीजेपी के IT cell को सात बजे से दस बजे तक उड़ा देते थे, डेली ट्रेंड करते थे।
<laughs> तो खैर मैं ये पूछ रहा था कि जैसे ये खाद का मुद्दा आया, बीज का मुद्दा है, गन्ने का भुगतान है और अभी एमएसपी का वो है और आगे आंदोलन की समीक्षा होगी, तो क्या ये सब मुद्दे चुनाव के मुद्दे बनेंगे यूपी में?
देखिए, दिल में तो तय हो चुका है और जहाँ जहाँ चुनाव होगा इनका खामियाजा वर्तमान सरकारों को, ये जो किसान के साथ सरकार नहीं खड़ी है उसको भुगतना पड़ेगा।
नहीं।
ये जो जख्म लेके किसान जाएगा, ये जो एक साल रोड पे जो सरकार ने बैठाया है, तमाम ऐसे कारण होंगे जिसने अपने साथी खोए हैं, जिस परिवार ने बाप खोया है, बेटा खोया है, जिसने शहादत दी है, जिसने पूरा का पूरी ताकत लगा दी इस आंदोलन में, जिसका किसान और किसानी से कोई मतलब नहीं है, उन लोगों ने प्रॉपर्टी बेच के और इस आंदोलन में भंडारे चला दिए। तो एक बड़ा बदलाव की ओर इशारा करता है, जो मेरी ओपिनियन है।
तो इस बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
धन्यवाद।
हमारे साथ लखनऊ से जुड़ रहे हैं लेखक, राजनीतिक विश्लेषक और एक्टिविस्ट लाल बहादुर सिंह जी। लाल बहादुर जी, आपका NewsClick में स्वागत है।
धन्यवाद।
आप पहले दिन से किसान आंदोलन को बहुत करीब से देख रहे हैं, लिख रहे हैं, समझा रहे हैं, समझ रहे हैं। NewsClick में ही आपने दर्जनों लेख लिखे हैं। अब जब आंदोलन इस मकाम पर पहुंचा है, एक ऐतिहासिक विजय हुई है और किसान घर लौट रहे हैं, आप इस आंदोलन और आने वाले यूपी के चुनाव में किस तरह का रिश्ता देखते हैं? क्या ये आंदोलन यूपी चुनाव को प्रभावित करेगा?
मुकुल जी, पहले तो आपको धन्यवाद कि आपने और NewsClick ने किसानों के सवाल पर जबरदस्त कवरेज न सिर्फ मेरे जैसे लेखकों के माध्यम से, बल्कि जो आपकी ग्राउंड रिपोर्टिंग हुई, जो आपके रिपोर्टर्स लगे रहे, लगातार आप लोग उसको कवर किए, तो उसकी एक बड़ी भूमिका रही आप जैसे लोगों की और पोर्टल्स की, जिन्होंने पूरे कारपोरेट वर्ल्ड की ओर से इन कानूनों को पुश करने के लिए जो एक प्रोपेगेंडा वार छेड़ा गया था, उसको शिकस्त दिया और अंततः एक इस तरह के डिस्पॉटिक रेजीम को इस आंदोलन के आगे सरेंडर करने के लिए मजबूर किया। देखिए, मेरा मानना यह है कि इस आंदोलन का uttar pradesh के चुनाव पर निर्णायक असर पड़ेगा। दरअसल uttar pradesh में yogi सरकार की विदाई तय हो गई है, मेरा यह मानना है। और yogi की ये जो विदाई होने जा रही है 22 में, इसके लिए भविष्य के इतिहासकार इस बात का विश्लेषण करेंगे कि जो सबसे बड़ा फैक्टर रहा वो किसान आंदोलन है। yogi की और फिर modi की विदाई की पटकथा इस किसान आंदोलन ने लिखा है। ये मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं, अगर एक पर्सपेक्टिव में हम लोग बात करें तो अभी जो सरकार चल रही है uttar pradesh में, इसके ठीक पहले 2012 में यूपी में बीजेपी की केवल 47 सीटें थी।
और 15 परसेंट के आसपास वोट था। वहाँ से एक मीटियोरिक राइज हुआ 2012 से 17 में। बीजेपी 300 के ऊपर सीटों पर पहुँच गई 40 परसेंट के आसपास वोट उसे मिल गया।
ये तीन सौ बारह।
ये जो राइज उसका हुआ था, वो तीन फैक्टर्स थे उसके लिए। एक तो सांप्रदायिक ध्रुवीकरण था, दूसरा सोशल इंजीनियरिंग थी, और तीसरा जो विकास और समृद्धि का जो वायदा था। किसान आंदोलन ने एक्चुअली इन तीनों को पंक्चर कर दिया। सबसे पहले किसान आंदोलन ने किसानों की जो विराट एकता कायम किया और संघर्षों की एकता कायम किया, उसने जो सांप्रदायिक ध्रुवीकरण का माहौल था उसको खत्म कर दिया। पूरे देश में पूरा डिस्कोर्स बदल गया, पूरा नैरेटिव चेंज हो गया। जो उसके पहले अगर हम लोग याद करें तो सी ए एन आर सी और उसके पहले 370 और तीन तलाक, तमाम जो माहौल चल रहा था, किसान आंदोलन ने उसको तोड़ दिया। इसका कंक्रीट असर पश्चिमी uttar pradesh में मुजफ्फरनगर दंगों का बीजेपी के राइज में खुद modi के 2014 में, फिर 17 में यूपी के चुनाव में और फिर 19 के चुनाव में मुजफ्फरनगर दंगों की वजह से जो ध्रुवीकरण हुआ था वो लगातार एक सबसे बड़ा फैक्टर uttar pradesh में बना हुआ था, उसको इस आंदोलन ने खत्म कर दिया। और इसका इससे बड़ा सबूत क्या हो सकता है कि अभी डिस्परेट होकर के बीजेपी ने मथुरा के सवाल को अपने डिप्टी चीफ मिनिस्टर के माध्यम से उठाने की कोशिश किया। हम लोग कल्पना कर सकते हैं अगर ये किसान आंदोलन का मथुरा और पूरे वेस्टर्न यूपी में इंपैक्ट न होता तो आज मथुरा में क्या हो रहा होता, लेकिन कोई असर नहीं हुआ। मथुरा में फिर एक बार काशी और अयोध्या की तर्ज पर सांप्रदायिक माहौल बनाने का जो एक बहुत ही कंसर्टेड एफर्ट था संघ भाजपा का, वो परवान नहीं चढ़ सका, क्योंकि दरअसल उसमें जिन लोगों को ये उम्मीद कर रहे थे या जिनको ये शामिल करते, वो सारे लोग तो किसान आंदोलन की वजह से इनके खिलाफ जा चुके हैं। तो मथुरा में उस उन्मादी माहौल में शामिल कौन होता? और यही वजह है कि बगल में मेरठ में एक इतनी बड़ी रैली भाजपा के खिलाफ विपक्ष की, अखिलेश की और jayant chaundhary की हुई है।
तो ये इस बात को दिखा रहा है कि जो ध्रुवीकरण का इनका एजेंडा था, वो ध्वस्त हो चुका है। दूसरा किसान आंदोलन ने ये किया कि जो इनकी एक समृद्धि और विकास की जो लफाजी थी, किसानों की आय दोगुनी कर देंगे, सबको रोज़गार मिल जाएगा, स्वामीनाथन आयोग के हिसाब से किसानों को पैसा मिलने लगेगा और पूरे देश में रामराज्य आ जाए। ये जो लफाजी थी, उसको भी किसान आंदोलन ने ध्वस्त कर दिया। दूसरे और फैक्टर्स भी थे जिससे देश में आर्थिक तबाही आई, जिसमें इनकी जो पहले से जो नोटबंदी और जीएसटी जैसी पॉलिसीज़ थी, कोरोना में गलत ढंग से लॉकडाउन किया, वो सब तो था ही। किसान आंदोलन ने इस बात को एक्सपोज कर दिया कि दरअसल गरीबों से, किसानों से इनको कोई लेना देना नहीं है। ये बेसिकली कारपोरेट के रिप्रेजेंटेटिव अडानी और अंबानी का नाम आज हर किसान के घर तक पहुँच गया है। और ये लोगों को स्पष्ट हो गया कि ये कोई गरीबों के मसीहा नहीं है modi जी। ये अडानी और अंबानी के आदमी है, ये कारपोरेट के आदमी है और इस हद तक उनके पक्ष में खड़े हैं कि उसके लिए 700 के ऊपर किसान मर गए, किसानों को रौंद दिया गया मंत्री के बेटे की गाड़ी से और उसको इन्होंने हटाया तक नहीं। तो जो इनकी गरीब नवाज़ वाली छवि थी, मसीहा वाली, वो भी इस आंदोलन ने ध्वस्त कर दिया और ये स्थापित कर दिया कि ये कारपोरेट के अडानी अंबानी के प्रतिनिधि हैं। तो जब ये दोनों चीज़ें खत्म हो गई, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण और इनकी जो गरीबों के मसीहा की छवि थी, तब फिर जो तीसरी चीज़ बची, सोशल इंजीनियरिंग, वो नहीं अब चल पाए क्योंकि सोशल इंजीनियरिंग जो सामाजिक समूहों का, जातियों का गठबंधन होता है, वो बेसिकली एक इसी तरह के कंड्यूसिव माहौल में वो संभव हो पाता है। लेकिन क्योंकि वो दोनों जो उसके बेसिक पैरामीटर्स थे, वो ध्वस्त हो गए, इसलिए अब जो सोशल इंजीनियरिंग हो गई है, वो रिवर्स हो गई। इन्होंने जो सोशल इंजीनियरिंग किया था, जिन समुदायों को लेकर के, अब वो सब इनसे दूर छिटक करके इनके खिलाफ चले गए। किसान आंदोलन की इसमें निर्णायक भूमिका रही, जो अभी भाजपा विरोधी सबसे मज़बूत जो दो पार्टनर्स को आप देख रहे हैं, akhilesh yadav और jayant chaundhary, इसमें तो प्रत्यक्ष भूमिका किसान आंदोलन की है। पश्चिमी uttar pradesh में किसान आंदोलन का जो इम्पैक्ट हुआ है, उसी में यह संभव हुआ है कि jayant chaundhary फिर एक बार अपने सामाजिक आधार को वापस हासिल करते हुए एक मज़बूत ताकत बने हैं और अखिलेश के साथ उनका गठबंधन हुआ है।
दरअसल इस आंदोलन ने एक बहुत बड़ा काम ये किया कि विपक्षी पार्टियाँ जो पैरालाइज्ड थी, जिनको लकवा मार गया था विभिन्न कारणों से, अब उसके कारण के डिटेल में हम लोग नहीं जाए, उन पार्टियों को इस आंदोलन से एक संजीवनी मिली। ये आंदोलन दरअसल उस उन पार्टियों में एक जान फूकने का इसने काम किया और वो उठ खड़ी हुई। किसानों के उस साहस के बल पर उन्होंने जो चुनौती दिया modi yogi सरकार को, उसी के पैरेलल, उसी के साथ धीरे धीरे विपक्षी पार्टियाँ भी uttar pradesh में खड़ी होती चली। तो मेरी तो ये साफ समझ है कि modi और yogi के मीटियोरिक राइज का 2014 से लेकर के 2017 होते हुए 2019 तक जो तीन सबसे बड़े जो प्लैंक्स थे, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण, इनकी विकास और समृद्धि की बातें और उस पर बेस्ड सोशल इंजीनियरिंग, वह सब इस किसान आंदोलन ने ध्वस्त कर दिया है।
तो अभी हम आपसे आगे भी बातचीत करते रहेंगे, चुनाव के बारे में, राजनीति के बारे में, आंदोलन के बारे में समझ लेते रहेंगे। फिलहाल इस बातचीत के लिए शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद मुकुल जी, बहुत धन्यवाद।
तो आज हमने बात की किसान, राजनीति, चुनाव। हालाँकि किसानों से इतनी उम्मीद करना, इतनी अपेक्षा करना कि वह खेती किसानी के साथ अपना आंदोलन भी लड़े, अपनी लड़ाई भी लड़े और सीधे तौर पर राजनीति में दखल भी दे, ज़्यादती है, बेमानी है। वैसे किसानों का सच तो यही रहा है कि काम करने के सिवा और ना भाता कुछ भी, काम करने के सिवा और ना भाता कुछ भी, उसको मेहनत के अलावा नहीं आता कुछ भी। लेकिन क्या कीजिए, हालात ही ऐसे बन गए हैं कि उसे खेती किसानी से आगे जाकर कार्यभार लेना पड़ रहा है। तो अब देखते हैं कि क्या दिल्ली की तरह किसान यूपी का मोर्चा भी फतेह करता है। तो chunav chakra में आज फिलहाल इतना ही। आगे फिर चुनाव के किसी खास मुद्दे पर बात करेंगे। तब तक आप हमारी साइट पर विजिट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारी पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। धन्यवाद।